तो PhirAayihasseenDillruba के एंडिंग में हमें पता चला कि रिशु और रानी की कहानी अभी भी ख़त्म नहीं हुई है और कैसे इन दोनों ने पुलिस को फिर से एक बार चकमा देकर ये लोग भाग निकले हैं और इस जोड़ी के रास्ते में अभी भी बहुत सारे कांटे बिछे हुए हैं। और जो हम लोग ने सेकंड इंस्टॉलमेंट देखा उससे तो यही आइडिया हुआ कि उनकी लाइफ में अब दो चार और नए दुश्मन खड़े हो चुके हैं जो पहले तो नहीं थे। फॉर एग्जाम्पल मोन्टू चाचा और अभिमन्यु भारद्वाज। और एक और चीज़ रिशु और रानी ने PhirAayihasseenDillruba में मास्टर की है, वो है अपनी डेथ फेक करने का आर्ट। और उनके सामने अब ऐसे लोग हैं जो उनके टैक्टिक्स जानते हैं और उन्हें उनसे बचकर रहना अब इन दोनों के लिए बहुत मुश्किल हो चुका है, क्योंकि ये लोग वो हैं जो उनके दिमाग को अच्छे से पढ़कर समझ सकते हैं कि ये दोनों कैसे काम करते हैं। भले ही इन दोनों ने पुलिस को ये मनवा दिया हो कि अब वो जिंदा नहीं है, लेकिन अभिमन्यु और मोन्टू उनका सच बखूबी जानते हैं कि ये दोनों कितने शातिर हैं। हालांकि अभिमन्यु को रानी का दुश्मन कहना गलत होगा, क्योंकि इस मूवी के कुछ हिस्सों में हमने रानी की आंखों में अभिमन्यु के लिए सॉफ्ट कॉर्नर देखा, जिसे हम इस वीडियो में देखेंगे और नेक्स्ट पार्ट से हम लोग क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो भी कवर करेंगे। तो चलिए स्पेकुलेट करते हैं कि इन कैरेक्टर्स का आगे क्या होगा और अगर हसीन दिलरुबा फ्रेंचाइजी का तीसरा इंस्टॉलमेंट आता है तो इन कैरेक्टर्स की जिंदगियां इन्हें किस मोड़ पे ले जाएगी वो भी हम लोग अनरेवल करेंगे इस वीडियो में। बट इससे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि इस वीडियो में मूवी को लेकर स्पॉयलर्स है। इस मूवी ने जो अच्छा काम किया है वो ये है कि मेकर्स ने अभिमन्यु के कैरेक्टर को ब्रिलियंटली डेवलप किया है। उसके कैरेक्टर्स में इतनी लेयर है जिन्हें पील करना अभी भी बाकी है। तो PhirAayihasseenDillruba के एंडिंग में अभिमन्यु ने मोन्टू को ये बताया कि उसने ही रिशु और रानी को अपनी मौत को फेक करने का आइडिया दिया था और उन लोगों ने उसी के आइडिया को उसके ही खिलाफ यूज़ कर दिया। फिर मोन्टू ने उसे ये कहा कि ये प्लान उसका नहीं बल्कि उसके फादर दिनेश पंडित का था। और यहाँ सबसे बड़ी ये रेवलेशन हुई कि अभिमन्यु भारद्वाज असल में दिनेश पंडित का बेटा है। हाँ, ये वही ऑथर दिनेश पंडित है जो क्राइम पल्प फिक्शन लिखता है, जिसे रानी पहले पार्ट से एडमायर करते आई और कई बार पुलिस के सामने कोट भी करती रही। जैसे अपने को पता है कि दिनेश पंडित अब मर चुका है और चलो मान भी लेते हैं कि अभिमन्यु ही दिनेश पंडित का बेटा है, तो इससे दो बड़े क्वेश्चन खड़े होते हैं। एक तो कि दिनेश पंडित के मरने के बाद भी वो नॉवेल्स कौन लिख रहा था, स्पेसिफिकली मगरमच्छ का शिकंजा किसने लिखी, और दूसरा क्वेश्चन कि कहीं अभिमन्यु ने ही कहीं अपने बाप का नाम यूज करके सभी नॉवेल्स तो नहीं लिखे, कंसिडरिंग कि एक बार अभिमन्यु अगर अपनी पूरी फैमिली को मारकर पुलिस से बच सकता है तो शायद उसने इससे पहले भी ऐसे बहुत सारे मर्डर्स किए हों और पकड़ा नहीं गया हो, जिससे उसे सडिस्टिक प्लेजर मिलता हो और ये सभी क्राइम्स उसने दिनेश पंडित का नाम यूज करके किताबों में उतारे हो, जिसका एविडेंस हमें अभिमन्यु की अलमारी में मिला, जिसमें हमने देखा कि दिनेश पंडित की सभी कहानियां उसकी अलमारी में पड़ी थी, जो इस बात का प्रूफ है कि मे बी उसने एक्चुअल में इतने मर्डर्स किए हैं और वो एक सीरियल मर्डर भी हो सकता है। तो चलो इसे डिटेल में एक बारी देखते हैं। तो रानी की एक बात से हम लोग स्पेकुलेट कर सकते हैं। जब उसने पहले एक बार ये कहा था कि 30 साल बाद भी दिनेश पंडित अपनी किताबों के ज़रिए कानून से अपना बदला ले रहा है, क्योंकि उसके नॉवेल्स में हमेशा क्राइम करने वाले पुलिस से बचकर निकल जाते हैं। मे बी रानी ने फिगरेटिवली ऐसा कहा हो, जिसमें रानी का मतलब ये था कि दिनेश पंडित के मरने के बाद भी उसकी बातें लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, कि उसकी लिखी हुई चीज़ें इतनी पावरफुल थी कि उन्होंने लोगों के अंदर पुलिस के खिलाफ नफरत पैदा कर दी। लेकिन इसका मतलब ये भी तो हो सकता है कि कोई दिनेश पंडित का नाम यूज़ करके नई स्टोरीज पब्लिश कर रहा हो विथ सेम सेंटीमेंट। अगर ऐसा है तो ये पॉसिबल है कि अभिमन्यु ही था जो अपने पिता का नाम यूज़ करके नई कहानियाँ पब्लिश करवा रहा था। तो बाकी नॉवेल्स ना सही मगरमच्छ का शिकंजा तो अभिमन्यु ने ही लिखी है, इतना तो स्पष्ट है। अभिमन्यु मुझे एक सडिस्टिक साइको किलर लगा जो दुनिया को जलता हुआ देखना चाहता था, तो शायद उसकी नफरत उसकी लिखाई में ट्रांसलेट हो रही हो, क्योंकि दिनेश पंडित के सभी नॉवेल्स का कॉन्टेक्स्ट पूरी तरह अभिमन्यु की साइकोटिक सोच से निकले हुए लगते हैं, जैसा हमने मूवी में देखा। और Sunny Kaushal ने गजब परफॉर्मेंस देकर इस कैरेक्टर में जान सी फूंक दी है, देखकर तो मजा आ गया। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि दिनेश पंडित ने ही शायद आधे पल्प फिक्शन वो नॉवेल्स लिखे हों और बाद में आधे अभिमन्यु ने उसकी लेगेसी को आगे बढ़ाया हो और नॉवेल्स में दिए गए टैक्टिक्स और प्लॉट्स यूज करके उसने रियल लाइफ में ये सब इम्प्लीमेंट किया हो। बट मैं अभी भी फर्म हूँ कि जब जब अभिमन्यु ने क्राइम्स कमिट किए होंगे उसने उनका एक्सपीरियंस अपनी नॉवेल्स में लिखा होगा। या इसका उल्टा भी हो सकता है कि जब भी उसने कोई नॉवल लिखा हो उसने वही क्राइम फिर कमिट किया हो। बट ये मुझे कुछ सही नहीं लग रहा, क्योंकि साइको लोग लिखने के बाद क्यों क्राइम करेंगे, वैसे कोई पता नहीं, कुछ भी ये लोग कर सकते हैं। मोस्टली दिनेश पंडित ने अपनी किताबों में इस बात पर फोकस किया है कि क्राइम करने के बाद परपेट्रेटर पुलिस से हमेशा बच के निकला है। तो इस थ्योरी से अगर जाए तो अभिमन्यु हमेशा किसी ना किसी को मारकर पुलिस से बच निकला है, जैसे कि अपनी फैमिली को और बाद में उन दो ब्लैकमेलर्स को जो रिशु और रानी के भागने में कांटा बन रहे थे। एक और पॉसिबिलिटी की बात कर सकते हैं, थर्ड पॉसिबिलिटी, वैसे ये थोड़ी लीस्ट फेवरेट है मेरी। मे बी ऐसा हुआ होगा कि अभिमन्यु ने रानी से मिलने के बाद ही दिनेश पंडित के नाम से नॉवेल्स लिखना शुरू किया हो, क्योंकि रानी दिनेश पंडित की नंबर वन फैन थी और वो रानी का। बट इतना जल्दी लिखना पॉसिबल नहीं है मूवी में जो टाइमलाइन बताई है उसके अकॉर्डिंग। बट फिर भी पॉसिबिलिटी तो बनती है, क्योंकि अभिमन्यु ने काफ़ी क्लियरली एक बार ये कहा था कि उसकी ज़िंदगी बेकार थी जब तक रानी उसकी लाइफ में नहीं आई थी, लेकिन रानी से मिलने के बाद उसका लिटरेचर के लिए प्यार फिर से जाग गया और साथ ही उसका किसी के लिए रोमांस करने का मन भी, बट अपने यूनिक तरीके से। अभिमन्यु चाहता था कि रानी उससे ऑर्गेनिकली प्यार करे और साथ ही वो ये भी साबित करना चाहता था कि वो दिनेश पंडित का सबसे बड़ा फैन है। तो इन सबको देखते हुए काफ़ी हाई पॉसिबिलिटी है कि शो रनर्स हसीन दिलरुबा का एक और इंस्टॉलमेंट लेकर आएंगे, जिसमें मेरा मानना है कि, कि अभिमन्यु की बैकग्राउंड स्टोरी पर ज़्यादा फोकस होगा और हो सकता है कि दिनेश पंडित यानी कि अभिमन्यु के फादर के बारे में भी हम लोग डिटेल में जान सकते हैं।
तो Phir Aayi Hasseen Dillruba में अभिमन्यु ने मोन्टू के सामने यह बात क्लियर कर दी कि अगर उसे रिशु और रानी की बॉडी नहीं मिली है तो पूरे पूरे चांसेस है कि वो फिर से भाग निकले हैं, वो भी तुम लोग को बेवकूफ़ बनाकर। और काइंड ऑफ मोन्टू को इस बात का पता था कि अभिमन्यु झूठ नहीं बोल रहा है। मोन्टू के पास एटलीस्ट एक भागा हुआ क्रिमिनल तो था, यानी कि अभिमन्यु, वो अब उसके कस्टडी में था। लेकिन मोन्टू के भांजे यानी कि नील की मौत के जिम्मेदार अभी भी फरार है और उनको सजा दिलाने का उसका जुनून अभी भी उसके सर चढ़ा हुआ है। जितना कि रिशु अपने अंकल मोन्टू को जानता है, उससे तो यही लगता है कि मोन्टू एक बार फिर से अपनी तलाश शुरू करेगा रिशु और रानी को ढूंढने में नेक्स्ट पार्ट में। और ये भी पॉसिबल है कि मोन्टू अभिमन्यु की मदद लेगा उन्हें पकड़ने के लिए। ये इसीलिए स्पेकुलेटेड है क्योंकि अभिमन्यु ही एक ऐसा शख्स है जो रिशु और रानी की तरह सोचता है। उसने भी वो नॉवेल्स पढ़ी है या लिख रखी है जो रानी और रिशु के लिए इंस्पिरेशन थी एक टाइम पर। तो पक्का मोन्टू अपने तरीके बदलेगा और अभिमन्यु के साथ मिलकर उन्हें अब चैन से जीने तो नहीं देगा एटलीस्ट। इसके अलावा पूरी फिल्म के दौरान मोन्टू नील के फादर के साथ बात करते हुए दिखाया गया है। तो एक बात तो ये भी क्लियर है कि मोन्टू ने अपने बड़े भाई से वादा कर रखा है कि वो उन्हें इंसाफ दिलाएगा, क्योंकि यही नील के फादर की इच्छा है। लेकिन हम ये नहीं जानते कि नील का फादर किस तरह का इंसान है, तो हो सकता है कि उसे नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट में लेकर आएंगे मेकर्स, जहां ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि वो किस स्वभाव का इंसान है। क्या वो एक शांत और सीधा इंसान होगा जो बस रानी और रिशु को जेल में देखना चाहता है उनके जुर्म के लिए, या वो गर्म स्वभाव का है जो सबकी जिंदगियां उथल पुथल करके रख देगा। क्योंकि नील भी ऐसा इंसान था जो रानी को एक्सप्लॉइट करने के लिए उसकी सेक्स टेप तक का इस्तेमाल करने वाला था। तो ये मान लेना सेफ है कि नील का फादर ज़्यादा खतरनाक भी हो सकता है। और अगर मोन्टू और अभिमन्यु के साथ नील का फादर भी इस चेस में शामिल हो जाएगा तो रानी और रिशु के लिए जिंदा रहना मुश्किल हो जाएगा एक तरीके से। तो रानी और रिशु को जिंदा रहने के लिए कुछ नए तरीके सोचने पड़ेंगे। और रही रिशु और रानी की बात, इनका नेक्स्ट मूव क्या होगा ये डिपेंड करता है उनके स्टेट ऑफ माइंड पर। तो रिशु और रानी ने ये बात एक्सेप्ट कर ली है कि अगर उन्हें जेल से दूर रहना है तो उन्हें अपनी पहचान और जगह लगातार बदलनी पड़ेगी और हमेशा भागते रहना पड़ेगा। उन्हें लगा था कि हसीन दिलरुबा में अपना प्लान सक्सेसफुली एग्जीक्यूट करने के बाद पुलिस उन्हें शांति से जीने देगी, लेकिन मोन्टू अचानक ही कहीं से आ टपका और उसने केस दोबारा खोल दिया, क्योंकि वो अपने भांजे की मौत का बदला लेना चाहता था। अब रिकॉर्ड्स के मुताबिक सेकंड पार्ट के एंड में रिशु और रानी फिर से मर चुके हैं और वो यही चाहते हैं कि सबको यही लगता रहे। रानी ने एक रिस्क लिया और वाटरफॉल में जंप करके मोन्टू और अभिमन्यु को ये महसूस करवा दिया कि वो अपनी जान ले रही है, लेकिन उसकी बॉडी नदी में तो मिली नहीं। और अभिमन्यु ने तुरंत ये डिड्यूस किया कि इस कपल ने फिर से पुलिस अथॉरिटीज को धोखा दे दिया है।
ये रिशु और रानी के लिए एक बड़ी जीत है वैसे, लेकिन मुझे लगता है कि उनकी ज़िंदगी उतनी आसान नहीं होने वाली <laughs> जितनी उन लोगों ने सोच रखी है। एक थ्योरी ये भी हो सकती है कि रिशु और रानी इंडिया से निकलकर अपने ओरिजिनल प्लान के मुताबिक थाईलैंड चले गए हों, but this is very unlikely क्योंकि मोन्टू के उनके ट्रैवल एजेंट को अरेस्ट करने के बाद रिशु और रानी की फाइनेंशियल हालत काफ़ी ख़राब हो गई थी और वो थाईलैंड तक नहीं पहुंच पाए इस पार्ट में तो एटलीस्ट। फर्स्ट पार्ट के बाद रिशु ने रवि बनकर सक्सेसफुली काफ़ी सारी नौकरियां हासिल कर ली थी, बट रानी को अपनी पहचान बदलने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी क्योंकि उसे पुलिस से क्लीन चिट मिल चुकी थी और अपनी पार्लर वाली जॉब वो सक्सेसफुली चला रही थी। लेकिन अब रिशु की असलियत सामने आ चुकी है और रानी का मौत का नाटक भी एक्सपोज हो चुका है, तो वही पुराना ट्रिक दोबारा तो ये लोग नहीं आजमा सकते क्योंकि जहां भी उनका चेहरा नजर आएगा मोन्टू और पुलिस तुरंत उन्हें ट्रैक कर लेगी। मतलब कि अब वो लीगल तरीके से पैसा नहीं कमा सकते और ना ही देश से निकल पाएंगे, तो हो सकता है कि उन्हें अब इलीगल तरीके ढूंढने पड़ेंगे इंडिया से बाहर जाने के लिए। वही उनका सेफ हेवन होने वाला है, जिसका मतलब ये हो सकता है, और मैं चाहता हूँ कि ऐसा ही हो, तो रानी और ईशु एक हाइस्ट प्लान करे और देश से भाग जाए मोन्टू और अभिमन्यु उन्हें पकड़ने से पहले। यह हाइस्ट किसी तरह की भी हो सकती है, पैसे लूटने की, या फिर रानी सेडक्टिवली किसी अमीर आदमी को फंसाएगी और उसका और उसका यूज़ करके अपने और रीशु के फ्यूचर के लिए वो उसका यूज़ कर सकती है। कुछ भी हो, ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि रीशु और रानी PhirAayiHasseenDillruba के सीक्वल में कैसे अभिमन्यु और मोन्टू को मात देते हैं।